तो जैसा कि आपको पता है कि एशेज के पहले टेस्ट में mitchellstarc ऑस्ट्रेलिया के प्लेइंग इलेवन में नहीं थे और सब यही उम्मीद कर रहे हैं कि वो अगले मैच में खेलेंगे। तो जब इसी के बारे में mitchellstarc से पूछा गया तो उन्होंने फनी वे में रिप्लाई किया, if I do get the chance it will be very interesting week, if not the lunches here are pretty good too. तो बेसिकली उन्होंने कहा कि अगर उन्हें सेकेंड टेस्ट में चांस मिलता है तो वो उनके लिए काफी एक्साइटिंग वीक होगा और अगर नहीं मिलता तो वहाँ का लंच भी काफी अच्छा है। तो बेसिकली उन्हें प्लेइंग इलेवन में रहने से या फिर नहीं रहने से कोई फर्क नहीं पड़ता।